नमस्कार, AReal News चैनल में आपका स्वागत है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी को कौन नहीं जानता। अक्सर उनके भाषणों से वे सभी के मध्य ट्रोल किए जाते हैं, लेकिन कुछ समय से उनके भाषण काफ़ी सही दिख रहे हैं। तो चलिए आज उन्हीं के बारे में हम आपको एक बात बताते हैं जिसे सुनकर आपको अच्छा भी लग सकता है और बुरा भी लग सकता है। एक लाइव डिस्कशन में राहुल ने अपने दिल की बात आखिर रख ही दी। तो चलिए आपको बताते हैं इस लाइव डिस्कशन में राहुल ने अपनी दिल की बात में आखिर क्या कहा। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने इंदिरा गांधी के शासनकाल में लगाए गए आपातकाल को गलत बताया। कॉर्नेल यूनिवर्सिटी के एक कार्यक्रम में बुधवार को प्रोफेसर कौशिक बसु के साथ वर्चुअल डिस्कशन में राहुल ने ये बात कही। हालांकि उन्होंने ये बात मौजूदा मोदी सरकार के संदर्भ में कही। राहुल ने कहा कि EMERGENCY एक गलत थी, पर उस वक्त जो हुआ था, आज जो देश में हो रहा है, दोनों में बहुत ही ज़्यादा फर्क है। राहुल ने यह भी कहा, कांग्रेस पार्टी अभी भी मौके पर भारत के संवैधानिक ढांचे को हथियाने की कोशिश नहीं करती। हमारी पार्टी का ढांचा हमें इसकी इजाज़त ही नहीं देता। अगर हम चाहें भी ऐसा कर दें तो भी हम नहीं कर सकते हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि कांग्रेस ने कभी भी संस्थानों का फ़ायदा उठाने की कोशिश कभी नहीं की। वर्तमान सरकार की लोकतांत्रिक व्यवस्था को नुकसान पहुंचा रही है। हर संस्था की स्वतंत्रता पर हमला किया जा रहा है। आरएसएस हर जगह घुसपैठ कर रहा है। कोर्ट, इलेक्शन कमीशन जैसी स्वतंत्र संस्थाओं पर एक ही आइडियोलॉजी के लोगों का कब्जा है। मीडिया से लेकर कोर्ट तक को भी निशाना बनाया जा रहा है। लेकिन उनकी बातों में ताज्जुब देने वाली बात ये थी कि उन्होंने अपनी दादी यानी इंदिरा गांधी के फैसले को गलत बताया। उन्होंने अपनी दादी इंदिरा गांधी के द्वारा लिया गया फैसला, आपातकाल का फैसला, उसे गलत बताया है। लेकिन उन्होंने साथ में ये भी कहा, तब जो हुआ और आज जो हो रहा है उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उसके बाद ज़रूर ही आप सबके लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा होगा, आखिर वो मुकदमा क्या था जिसने इंदिरा गांधी को इतना डरा दिया था, उन्हें इतना भयभीत कर दिया था कि उन्होंने आपातकाल ही लगा दिया। आखिर ऐसी क्या ज़रूरत आ गई थी उनको आपातकाल यानी EMERGENCY लगाने की? तो चलिए हम आपको बताते हैं। आज से चवालीस साल पहले आए एक ऐतिहासिक फैसले ने एक साल से आंदोलनरत विपक्ष को वह ऑक्सीजन दे दी थी जिसे उसे तलाश थी। इसी फैसले ने तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को देश में आपातकाल लगाने पर मजबूर कर दिया था। जिस मुकदमे में ये फैसला आया था उसे राज नारायण बनाम उत्तर प्रदेश नाम से जाना जाता है। इस मुकदमे में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इंदिरा गांधी को चुनावों में धांधली का दोषी पाया था। 12 जून 1975 को सख्त जज माने जाने वाले जस्टिस जगमोहन लाल सिन्हा ने अपने निर्णय में उनके रायबरेली से सांसद के रूप में चुनाव को अवैध करार दे दिया।
अदालत ने साथ ही अगले छह साल तक उनके कोई भी चुनाव लड़ने पर रोक लगा दी थी। ऐसी स्थिति में इंदिरा गांधी के पास राज्यसभा में जाने का रास्ता भी नहीं बचा। अब उनके पास प्रधानमंत्री पद छोड़ने के सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं था। कई जानकार मानते हैं कि 25 जून 1975 की आधी रात से आपातकाल लागू होने की जड़ में यही फैसला था। आज से चवालीस साल पहले इंदिरा गांधी ने देश में आपातकाल लगाया था। 25 जून 1975 को लगा आपातकाल 21 महीनों तक, यानी 21 मार्च 1977 तक देश पर थोपा गया था। 25 जून और 26 जून की मध्यरात्रि में तत्कालीन राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद के हस्ताक्षर करने के साथ ही देश में पहला आपातकाल लागू हो गया था। अगली सुबह समूचे देश ने रेडियो पर इंदिरा की आवाज़ में संदेश सुना था, भाइयों और बहनों, राष्ट्रपति जी ने आपातकाल की घोषणा की है, इससे आतंकित होने का कोई कारण नहीं है। आइए आज आपातकाल से जुड़ी दस बड़ी बातें जानते हैं। आपातकाल की घोषणा के साथ ही सभी नागरिकों के मौलिक अधिकार निलंबित कर दिए गए थे। अभिव्यक्ति का अधिकार ही नहीं, लोगों के पास जीवन का अधिकार भी नहीं रह गया। 25 जून की रात से ही देश में विपक्ष के नेताओं की गिरफ्तारियों का दौर शुरू हो गया था। जयप्रकाश नारायण, लाल कृष्ण आडवाणी, अटल बिहारी वाजपेयी आदि को जेलों में डाल दिया गया था। जेलों में जगह ही नहीं बची थी। आपातकाल के बाद प्रशासन और पुलिस के द्वारा भारी उत्पीड़न की कहानियां सामने आई थी। प्रेस पर भी सेंसरशिप लगा दिया गया था। हर अखबार में सेंसर अधिकारी बैठा दिया गया था। उसकी अनुमति के बाद ही कोई समाचार छप सकता था। सरकार विरोधी समाचार छापने पर गिरफ्तारी हो सकती थी। यह सब तब थम सका जब 23 जनवरी 1977 को मार्च महीने में चुनाव की घोषणा हो गई थी। एक्चुअली बात यह थी कि लाल बहादुर शास्त्री की मौत के बाद देश की प्रधानमंत्री बनी इंदिरा गांधी का कुछ कारणों से न्यायपालिका से टकराव शुरू हो गया था। यही टकराव आपातकाल की पृष्ठभूमि बन चुका था। कुछ कारणों से इंदिरा गांधी के चुनाव को निरस्त कर दिया गया था। इस फैसले से आक्रोशित होकर ही इंदिरा गांधी ने EMERGENCY लगाने का फैसला किया था। इस फैसले से इंदिरा गांधी इतना क्रोधित हो गई थी कि अगले ही दिन उन्होंने बिना कैबिनेट की औपचारिक बैठक के आपातकाल लगाने की अनुशंसा प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति से कर डाली, जिस पर राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद ने 25 जून और 26 जून की मध्यरात्रि में ही अपने हस्ताक्षर कर डाले और इस तरह देश में पहला आपातकाल लागू हो गया था। हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आगे ऐसी और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।